मेरी आवाज आ रही है बेटा? बोलिए। हेलो, हेलो, प्रतेश, प्रतेश, हाँ, ओके ओके ओके। तो शैल वी स्टार्ट नाउ? चलो, तो इससे पहले हम लोगों ने ये क्वेश्चंस देख लिए थे ना बेटा, आप कहाँ तक हम लोगों ने ये कर लिया था, पढ़ लिया था? डिमांड डिपॉजिट्स इंक्लूड, चलो एक बार रिवीजन भी हो जाएगा, कोई बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्ड से हम देखते हैं। डिमांड डिपॉजिट्स इंक्लूड्स, बताइए। Demand deposit includes, question number third क्या क्या है? आपके ऑप्शंस हैं saving account deposits and fixed deposits, दूसरा ऑप्शन है saving account deposits and current account deposits, and third है current account deposits and fixed deposits, and D है ऑल टाइप्स ऑफ डिपॉजिट्स। तो <coughs> डीडी में, डिमांड डिपॉजिट्स में हम किन चीज़ों को इंक्लूड करते हैं, बोलिए। तो बताइए एनीबडी। ये हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है और फिर हम आज ये बात कर रहे हैं। बताइए क्विक, नहीं आता है तब भी बोलो, आता है तब भी बोलो। Do it fast, anybody can take part, कोई भी बच्चा आंसर दे सकता है। जल्दी कीजिए बेटा, टाइम वेस्ट नहीं करना है। Saving account deposits and fixed deposits, saving account deposits and current account deposits, current account deposits and fixed deposits, all types of deposits. DD में कौन सा होगा? Which option is correct? Ashutosh, Riya, Ishika, Pritesh, बताइए बेटा। <clears throat> बोलो भाई। नहीं आता है इसका मतलब, आप लोग बोल नहीं रहे हो, इसका मतलब नहीं आता। Saving account deposits and current account deposits, okay, saving account deposits and current account deposits, ये हमारे डीडी का हिस्सा बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, पढ़िए बेटा क्या है question. Managed floating system of foreign exchange has the characteristics of. Managed floating है, ध्यान रखना, मैनेज फ्लोटिंग सिस्टम। पहली बात तो डायरेक्ट हम आप आंसर्स पर नहीं विचार करते हैं, हम ये बात करना पसंद करेंगे कि manage floating system of foreign exchange rate से आप समझते क्या हैं। What do you understand by manage floating system of exchange rate, foreign exchange rate?
बोलिए। पहले इस बात पर विचार किया जाए कि manage floating exchange rate of system है क्या? जल्दी बताइए। बोलो भाई। जब तक इस पर विचार नहीं करोगे तब तक कैसे काम चलेगा? एक्सचेंज रेट पढ़ा है ना? बोलिए व्हाट इज़ एक्सचेंज रेट बोलिए। हमको तो इस तरीके से विचार करना पड़ेगा ना बेटा, केवल एक ही एंगल से नहीं देखना पड़ेगा ना, सब कुछ सब कुछ देखना पड़ेगा ना। सर, हम एक क्वेश्चन उठाएँगे, उस पर रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट हम बता सकते हैं बना बताएँगे। बोलिए, फॉरेन एक्सचेंज से आप क्या समझते हैं? What do understand by foreign exchange? Foreign exchange मैं ही बोलूं, आप लोग पार्टिसिपेट करोगे तो मजा आएगा बेटा। फॉरेन एक्सचेंज क्या होता है? फॉरेन की करेंसी, मतलब अपनी करेंसी को छोड़कर जो भी करेंसी है, it is called as foreign exchange. इसको अगर प्रॉपर वे में डिफाइन करना हो तो फॉरेन एक्सचेंज और foreign currency refers to any currency other than the domestic currency. फिर से मैं बोल रहा हूँ, once again I am repeating it, foreign exchange और फॉरेन करेंसी लिखते जाओगे आप, बार बार लिखोगे तभी आपके साथ ये रहेगा क्वेश्चन आंसर, वरना फिर डिलीट हो जाएगा दिमाग से। लिखने की क्या डालिए, लिखिए आप फॉरेन एक्सचेंज, आपको आता है तब भी लिखिए, नहीं आता है तो जरूरी लिखिए। फॉरेन एक्सचेंज और foreign currency refers to any currency other than the domestic currency. Foreign exchange और foreign currency refers to any currency other than the domestic currency. अब ये करेंसी है और हम एक देश दूसरे देश के साथ व्यापार भी करते हैं, तो निश्चित रूप से जो मीडियम है उस मीडियम की तुलना होगी। ठीक है, यहाँ तुलना से मतलब क्या है कि एक करेंसी की तुलना दूसरे करेंसी के साथ होगी, क्योंकि मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या है, करेंसी है। तो हम ये देखेंगे कि हमारी करेंसी दूसरे करेंसी की तुलना में उसकी पोजीशन क्या है, उसकी स्थिति क्या है, कितना सामान परचेज कर सकती है वो।
तो परचेज करना उसकी करेंसी के वैल्यू पे डिपेंड करता है। तब यहाँ क्वेश्चन उठता है फॉरेन एक्सचेंज रेट का, ठीक है? जहाँ पर ये फॉरेन करेंसीज का एक्सचेंज होता है उस मार्केट को कहते हैं फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, जहाँ पर एक देश की करेंसी दूसरे देश की करेंसी के साथ एक्सचेंज की जा की जाती है, ठीक है? <clears throat> मेरी बात समझ में आ रही बात? तो फॉरेन एक्सचेंज रेट को हम कैसे डिफाइन करेंगे? The rate at which currency of one country is exchange with the currency of the other country. कैसे बोलोगे? ध्यान सुनना, लिख लीजिए। फॉरेन एक्सचेंज रेट, और इसको हम ऑल, इसको हम और भी इसका नाम लेते हैं फॉरेक्स रेट भी कहते हैं। हाँ, ये एक बहुत बड़ा ब्रांच है जिसमें लोग ट्रेडिंग करते हैं फॉरेन करेंसी। जैसे हमारे यहाँ शेयर मार्केट में लोग ट्रेडिंग करते हैं ना, उसी तरह हम एक देश दूसरे देश के एक्सचेंज रेट में जो अंतर होता है उसका फ़ायदा उठाते हुए ट्रेडिंग करता है। जैसे एक छोटे स्तर पर देखो तो गांव का जो सामान बेचने वाला है, फार्मर, किसान, मिडिल मैन जो भी है, आढ़तिया, अलग अलग जगहों अलग अलग नाम से इसको बुलाते हैं, तो वो एक जगह से सामान लेता है और दूसरी जगह बेचता है। ट्रेडर्स जितने भी होते हैं वो वही काम करते हैं। उसी तरह जब ये करेंसी के टर्म में ट्रेडिंग होता है, सामान के टर्म में तो देखते हैं वो अपने आसपास देखते हैं आप, हम जब करेंसी के टर्म में कहते हैं तो उसको हम फॉरेक्स ट्रेडिंग कह लेते हैं, फॉरेन एक्सचेंज रेट की ट्रेडिंग की जो डिफरेंसेस है, फॉरेन एक्सचेंज करेंसी जो है, फॉरेन करेंसी जो है, उसमें हम ट्रेड करते हैं, व्यापार करते हैं, तो वैसे रेट को हम फॉरेक्स रेट कहते हैं। हम रीडिफाइन कर रहे हैं, लिख लेंगे आप। Foreign exchange rate, foreign exchange rate is the price of one currency in terms of another currency. मैं दोबारा बोल रहा हूँ, बार बार सुनेंगे और लिखेंगे बार बार। Foreign exchange rate is the price of one currency in terms of another currency. समझ में आ रही बात? बोलिए भाई। जैसे आपने कहा one dollar is equal to seventy rupees, ठीक है, मतलब अगर एक डॉलर आप देते हैं तो आपको सत्तर रुपये मिलेंगे। एक यूएसए का व्यक्ति भारत आता है तो वो एक डॉलर की रेट से अपनी करेंसी को एक्सचेंज करेगा। अगर वो पंद्रह सौ डॉलर लेकर आता है और एक one dollar is equal to seventy rupees, तो फिफ्टीन हंड्रेड इंटू सेवेंटी उसको मिलेगा। <clears throat> और यही कारण है कि विदेशी घूमने के लिए बहुत आते हैं, इसलिए कि उनको यहाँ घूमना सस्ता लगता है।
और हम सोचते रह जाते हैं कि विदेश जाएँ घूमने के लिए, क्यों? क्योंकि पहली बात तो हमारी पर कैपिटा इनकम कम होती है, दूसरी बात एक्सचेंज रेट बहुत ज़्यादा अंतर होता है। हमारे पास सात सौ रुपये होंगे तो वो अमेरिका के टर्म में क्या होगा? सत्तर रुपये का एक डॉलर तो सात सौ रुपये का कितना डॉलर होगा? बोलिए, तब सोच लो। तो इसलिए हम लोगों की स्थिति क्या है? कमज़ोर है। इसलिए अपने डॉलर की, अपने रुपए की मजबूती ज़रूरी है। रुपए की मजबूती कैसे आएगी? जब देश में इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी, जितनी ही इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी, जितना ही स्किल डेवलपमेंट होगा, ठीक है, उतना ही हमारा, हमारे यहाँ प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा, और जितना ही हम एक्सपोर्ट करेंगे इससे हमारे रुपए की स्थिति को धीरे धीरे मजबूती मिलेगी। तो फॉरेन एक्सचेंज रेट आपको समझ में आया होगा कि foreign exchange rate is the price of one currency in terms of another currency. For example, one dollar is equal to seventy rupees, मतलब एक डॉलर देकर हम सत्तर रुपया <clears throat> ले सकते हैं। ठीक है, आर गेटिंग पॉइंट? बोलो भाई, हम्म, बोलिए। अब हम आते हैं टाइप्स ऑफ यहाँ पर फॉरेन एक्सचेंज रेट। देखो मैं एक ही क्वेश्चन करूँगा और लेकिन इसको एक क्वेश्चन में आपको बहुत सारे क्वेश्चंस के सोल्यूशन मिलेंगे। तो हमारे पास तीन तरह के फॉरेन एक्सचेंज रेट डिटर्मिनेशन के सिस्टम है, ठीक है। आर गेटिंग पॉइंट? पहला क्या है हमारा? <clears throat> फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम, ठीक है, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम। बोलो भाई, फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम और managed floating exchange rate system, ठीक है। बोलो भाई, तीन तरह के एक्सचेंज रेट सिस्टम है ना भाई, बोलो। हाँ, कौन कौन है? फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम, हाँ, तो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम क्या है? इसको फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट सिस्टम भी कहते हैं, ठीक है। तो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम क्या है? जिसमें, बोलिए, जिसमें क्या होता है? बोलिए जल्दी बोलिए भाई, आप लोग बोलेंगे हम बोलेंगे। फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम में क्या होता है बोलिए।
Government fixes the exchange rate at a particular level ठीक है? बोलो government fixes the exchange rate at particular level एक खास लेवल पर गवर्नमेंट क्या करती है? एक्सचेंज रेट को फिक्स कर देती है। ठीक है? और इसी रेट पर सेंट्रल बैंक क्या करता है कि अपने एक्सचेंज रेट, जो भी एक्सचेंज रेट है, उसको मेंटेन करने का प्रयास करता है। मतलब अपने रिजर्व को इस तरह से मैनेज करने का प्रयास करता है सेंट्रल बैंक फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व्स को, जिससे देश की आवश्यक आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके। जैसे 1991 इंडियन इकोनॉमिक्स में एक पॉइंट आता है when we went for globalization ध्यान देना मैं इंडियन इकोनॉमिक्स में घुस रहा हूँ, कि हम हम क्या बात बात कर रहे हैं फॉरेन एक्सचेंज रेट की बात कर रहे हैं। आप देखना फॉरेन एक्सचेंज रेट में बात करते करते मैं अभी इंडियन इकोनॉमिक्स के बैलेंस ऑफ पेमेंट का एक है ना कि why did India choose for economic reforms? What was the reason to introduce the 1991 economic reforms? The very big reforms claimed in 1991 were initiated due to the fundamental weakness of the Indian economy. समझ रहे हो? ये बहुत बड़ा कदम नहीं था हमारा ग्लोबलाइजेशन, वो मजबूरी में उठाया हुआ कदम था। हमारे देश की फिस्कल डेफिसिट बजट का लेसन है जिसमें पढ़ते हो फिस्कल डेफिसिट क्या होता है। फिस्कल डेफिसिट का formula total expenditure minus total receipt excluding borrowing. याद रखना, total expenditure, fiscal deficit is equal to what? Total expenditure minus total receipts excluding borrowing. Question में क्या कर देगा, इसी को फिस्कल डेफिसिट को और एलोबरेट कर देगा। अब टोटल एक्सपेंडिचर क्या है? Revenue expenditure plus capital expenditure. Total receipts क्या है? Revenue receipts plus capital receipts excluding borrowing. Numerical में यही क्वेश्चन आएगा। तो हम जानते हैं कि जो फिस्कल डेफिसिट्स को पूरा किया जाता है किससे? बोरोइंग से। तो fiscal deficit is equal to borrowing. अब ये न्यूमेरिकल्स में भी आ सकता है, फॉर्मूले के रूप में भी आ सकता है, डिफिनीशन के रूप में भी आ सकता है, और इसका इम्प्लीकेशन जो है, जो है वो 1991 का जो फिस्कल डेफिसिट हमारा लगभग 8.7% के आसपास था जीडीपी का। It was alarming, it was a challenging for the economy. Economy की हालत बिल्कुल खराब थी।
जब आपके खर्च, आपके खर्चे जब ज़्यादा हो जाएँगे, ठीक है, तो आपको पैसा देने वाले रिश्तेदार बदल जाएँगे और बैंक भी बोलेगा कि पहले अपने खर्चे को नियंत्रण करो। यही काम वर्ल्ड बैंक ने किया और भारत को पैसा देने के लिए बोला कि आपको पैसा तभी मिलेगा जब आप अपनी इकोनॉमी को चेंज करेंगे, बदलेंगे। तो मजबूरी में भारत की सरकार ने क्या किया कि अपने इकोनॉमी को फंडामेंटल रिफॉर्म्स किया, जिसको, जिसका नाम दिया गया। अब सरकार कैसे स्वीकार करेगी कि हमारी इकोनॉमी कमजोर हो गई है, हम कटोरा लेकर गए और हमको नहीं मिला? ऐसा तो कोई गवर्नमेंट नहीं कहेगी, चाहे को, कोई भी गवर्नमेंट हो। हाँ, किसी पार्टी की बात नहीं हो रही, कोई भी गवर्नमेंट नहीं स्वीकार करेगी इस बात को कि हमारी स्थिति इतनी खराब है, है ना। तो अपने देश के सिटीजन्स के आत्मविश्वास को बनाए रखने के लिए उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा बिग बैंग रिफॉर्म्स, ये करेंगे वो करेंगे, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, ये तमाम तरह की बात है, ठीक है। तो फिजिकल डेफिसिट्स क्या है वो समझाने का हमने प्रयास किया, ठीक है। इसी तरह बैलेंस ऑफ पेमेंट की स्थिति बड़ी खराब थी, ठीक है। तो अब <clears throat> पैसे नहीं है हमारे पास, बैलेंस ऑफ चूंकि अब बैलेंस ऑफ पेमेंट की स्थिति खराब थी, क्या थी कि हमारा इंपोर्ट ज्यादा होता था और हमारा एक्सपोर्ट बहुत कम था। तो निश्चित रूप से इंपोर्ट ज्यादा होगा, एक्सपोर्ट कम होगा, तो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होगा, घाटे में चला जाएगा, ट्रेड डेफिसिट हो जाएगा। करंट अकाउंट घाटे में ज्यादा था, उसकी वजह से बैलेंस ऑफ पेमेंट की स्थिति खराब थी। तो अब बैलेंस ऑफ पेमेंट की स्थिति खराब थी और उसके पीछे देखो लिंक कहाँ है, तो हमारा फॉरेन एक्सचेंज रेट, हमारे फॉरेन एक्सचेंज रेट जो है बड़े ही एडवर्स थे, ठीक है। इसलिए गवर्नमेंट क्या करती है, कभी-कभी अपने रेट को डाउन कर देती है, जिससे हम एक्सपोर्ट बढ़ा सकें। बाहर वालों के लिए जितना ही सस्ता होगा, लेकिन उसका दूसरा इम्पैक्ट भी होता है कि हमारा एक्सपोर्ट ज़्यादा होने का मतलब क्या है कि हमारे वेलफेयर में कमी होना ना। क्यों, कैसे? क्योंकि हमारे लोगों की जो आबादी है ज़्यादा है और उस आबादी के ज़्यादा होने से क्या होगा कि हमारे लोगों के, के पास ही अन्न की कमी हो जाएगी, ठीक है, फूड शॉर्टेज हो जाएगा, और जिसकी वजह से क्या होगा, प्राइस राइज होगा। तो ये फिजिकल डेफिसिट भी हाई था 1991 में जब इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुआ, बैलेंस ऑफ पेमेंट की स्थिति खराब थी, फॉरेन एक्सचेंज बिल्कुल नहीं था, 10 से 12, 12 से 15 दिन के आसपास हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज था, पैसा था जिससे हम अपने जरूरत के सामान को परचेज कर सकते थे, ठीक है। तो इस तरह की स्थितियों के बीच में हमने 1991 का रिफॉर्म्स किया था। यहाँ पर हम केवल एक क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं कि manage floating system of foreign exchange rate has the characteristics of what.
Both A and B मतलब fixed exchange rate system and flexible exchange rate system. लेकिन हम साथ साथ हम इन बातों पर भी चर्चा करने लगे कि हमारा एक्सचेंज रेट का सिस्टम क्या क्या है। तो हमने चर्चा किया फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम। आज तो उसने बताया कि गवर्नमेंट फिक्स करती है, ठीक है नहीं, ठीक है, ओके। तो fixed exchange rate system is determined by government और आरबीआई उस रेट पर अपने डॉलर की सप्लाई और डिमांड को मैनेज करती है, जिससे उसके जरूरतों को पूरा किया जा सके। जब आप फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम पढ़ रहे हो, तीन तरह के एक्सचेंज रेट सिस्टम है, फिक्स्ड, फ्लेक्सिबल और manage floating. Get it mind? Fix, flexible और manage floating exchange rate system. Manage floating को ही कहते हैं डर्टी फ्लोटिंग ऑल्सो, याद रखना, वन मार्क क्वेश्चन याद रखिए, लिख लीजिए इसको। Manage floating exchange rate system is also called dirty floating. बोलिए भाई, आज तो सुन रहे हो बेटा? हम्म, इसको डर्टी फ्लोटिंग क्यों कहते हैं बोलिए? क्योंकि एक्सचेंज रेट को आरबीआई इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है। आरबीआई क्या करता है, जैसे भारत अभी यूएस डॉलर को भारत अपने जीडीपी का पाँच परसेंट आरबीआई ने यूएस डॉलर परचेज किया, जिससे अमेरिका ने भारत को एक फाउल प्ले प्लेइंग का एक आ, इसको माना कि कि this is a foul playing कि अपने जीडीपी का पाँच परसेंट परचेज करना उसको अमेरिका को अच्छा नहीं लगा और उसने उनकी एक लिस्ट है, उस लिस्ट में इसको भारत को डाल दिया, ठीक है। तो इसको नाम दिया गया है डर्टी फ्लो फ्लोटिंग। किसको नाम दिया गया है? Manage floating exchange rate is also called dirty floating. Why it is called dirty floating? Because managed floating exchange rate can be influenced by intervention of the central bank in the foreign exchange market. Is it clear? Is it clear? Ishika, Riya और जो भी बच्चे हैं क्लास में, गेटिंग पॉइंट? आशुतोष तुम ही बोल बेटा, बा, बाकी बच्चे क्लास में है या नहीं है? है ना? अच्छा चलो, अभिषेक है? <clears throat> अभिषेक? हाँ बेटा, बीच बीच में बोलते रहोगे समझ में आएगा ना। <clears throat> मैं तो क्वेश्चन देख रहा हूँ, इसलिए मैं चैट बॉक्स में नहीं देखने जा रहा हूँ। ठीक है, तो हमने तीन तरह के एक्सचेंज रेट की बात की, कि कौन कौन से बात की, फिक्स्ड की बात की, फ्लेक्सिबल की बात की और मैनेज फ्लोटिंग की बात की। मैंने ये कहा कि मैनेज फ्लोटिंग को हम डर्टी फ्लोटिंग भी कहते हैं। Fixed exchange rate system में आपने देखा कि exchange rate is fixed by government at certain point, certain level पर फिक्स करती है, उसी लेवल पर आरबीआई क्या करती है, ये डिसाइड करती है कि हमको कितना एक्सचेंज, फॉरेन एक्सचेंज रखना है। ठीक है, बोलो भाई, बोलिए। हाँ, और इसमें आरबीआई उसी एक्सचेंज रेट पर अपने जरूरत के अनुसार परचेज और सेल करती है डॉलर को। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा, मुझे उम्मीद है। बोलो, अगर ये काम आरबीआई न करे, अपनी इकोनॉमी की जरूरत के अनुसार न करे, तो ब्लैक मार्केटिंग होती है। किसकी? फॉरेन एक्सचेंज की। समझ रहे हैं? अगर आरबीआई जितनी जरूरत है इकोनॉमी में उतना उतना मैनेज न करे तो हवाला और बहुत दूसरे तरीके से ब्लैक मार्केटिंग होती है करेंसी की। जैसे सामानों की ब्लैक मार्केटिंग होती है, जैसे अभी मान लो कि थोड़ी ऑक्सीजन की कमी हो गई है मार्केट में, तो ऑक्सीजन के सिलेंडर बहुत बड़ी कीमतों पर लोग सेल कर रहे हैं, समझ रहे हो? और कुछ लोग ऐसे भी हैं देवतुल्य आत्माएँ जो कि फ्री में सिलेंडर बेच रही हैं, फ्री में सिलेंडर दे रही हैं, बेचना तो कहें कहेंगे नहीं उसको। तो अलग अलग तरह के लोग हैं समाज में। तो फिलहाल ब्लैक मार्केटिंग जो होता है डॉलर का इसलिए होता है कि there is a difference between availability, मतलब demand of dollar and supply of dollar. अब यहीं से जो क्वेश्चन निकल कर आता है, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम में ही डीवैल्यूएशन और रीवैल्यूएशन का वर्ड यूज किया जाता है। आर गेटिंग पॉइंट? लिख लेंगे, the term devaluation and revaluation are used in the fixed exchange rate system. जितना ही लिखोगे आपको आता है तब भी लिखो बेटा, नहीं तो यही धोखा होता है। लिख ले, आप लिख ले जल्दी से।
लिख लिया? बोलो। हम्म तो डीवैल्यूएशन और रीवैल्यूएशन का जो वर्ड है वो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम में होगा। The term devaluation and revaluations are used in fixed exchange rate system. अब मुझे कोई समझाए आप में से कि डीवैल्यूएशन क्या होता है और कब होता है। हम्म अच्छा, एग्जाम्पल एग्जाम्पल बताओ कि कैसे समझाओगे कि डीवैल्यूएशन हुआ। हम्म बहुत आसान है। देखो, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम में government increases the exchange rate, ठीक है, गवर्नमेंट इंक्रीजेज द, लिख लो क्योंकि ये टर्म में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए लिख लीजिए, एकदम बुक की भाषा लिखिए जिसमें मैं बोल रहा हूँ। In the in a fixed exchange rate system लिखेंगे, in a fixed exchange rate system government increases the exchange rate. अब गवर्नमेंट इंक्रीजेज एक्सचेंज रेट का मतलब क्या हुआ? Making domestic currency cheaper in terms of a foreign currency, पहली बात, ठीक है। अगर आपको याद होगा कि जिससे हम डायग्राम बनाते थे, हम्म, ठीक है, तो डायग्राम हम जब बनाते हैं तो शायद मैं इसमें जैम बोर्ड में कर पाऊँगा, तो मैं करके दिखाने का प्रयास करता हूँ। जैम बोर्ड में आपको जैम बोर्ड दिखाई दे रहा है? बोलिए, दिखाई दे रहा है? दिखाई दे रहा है? Okay okay okay, very good. तो जब जैम बोर्ड आपको दिखाई दे रहा है तो मैं बता ही दूँ कि देख लीजिए कि जैसे आपको मैंने एक लाइन ड्रॉ किया, this line is drawn, okay, और मान लो कि हमने एक ऐसे किया, ये है हमारा क्या, डिमांड ऑफ डॉलर, डीएस लिख दिया, और यहाँ क्या है, सप्लाई ऑफ डॉलर, ऐसे कर दिया। और ये जो जहाँ जहाँ दोनों भरत मिलाप करते हैं, राम जी और भरत जी का मिलन होता है, तो वहाँ पर एक्सचेंज रेट का डिटर्मिनेशन हो जाता है, ठीक है। मतलब ये, अब इंक्रीज करने का मतलब क्या हुआ, देखो मान लो कि वहाँ यहाँ one dollar is equal to seventy rupees, ठीक है, अब इसको बढ़ा दिया, ठीक है, तो one dollar is equal to क्या हो जाएगा यहाँ पर, वन डॉलर is equal to मान लो अस्सी हो गया, अस्सी रुपीज। तो यहाँ पर क्या कहता है कि when the government increases the exchange rate, तो one dollar is equal to eighty हो गया ना। हम्म, ऊपर जाने से ध्यान से हाँ या ना बोल दीजिए मुझे। तो इससे क्या हो गया कि हमारी डोमेस्टिक करेंसी चीपर हो गई ना। पहले आपको सत्तर रुपया देते थे तो एक डॉलर मिलता था, अब आप ज्यादा दे रहे हो भाई, तो आपके पैसे की वैल्यू घट गई ना। बोलो भाई, बोलो भाई। हम्म, तो इसी टर्म को आप पकड़िए, लैंग्वेज को पकड़िए कि in a fixed exchange rate system when the government increases the exchange rate, ठीक है, उससे क्या हो रहा है कि making domestic currency cheaper in terms of foreign currency is called devaluation of domestic currency. ठीक है, इसी को हम क्या कहते हैं, डीवैल्यूएशन नाम देते हैं। अब निश्चित रूप से जैसा कि हर्षा ने कहा कि one dollar is equal to seventy rupees है, अब one dollar is equal to eighty rupees हो गया, तो भारत से अमेरिकन जो है वो ज़्यादा सामान परचेज करेंगे, उनका इंपोर्ट बढ़ जाएगा ना, क्योंकि उनको ज़्यादा पैसा मतलब ज़्यादा सामान मिलेगा। यहाँ देखो ज़्यादा पैसा दस रुपये एक्स्ट्रा मिल रहे हैं ना, वन डॉलर पर दस रुपये एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, तो दस रुपये का सामान वो एक डॉलर पर ज़्यादा खरीद, खरीद, परचेज कर रहा है। ठीक है, तो ये है डिवैल्यूएशन। डिवैल्यूएशन का फायदा तभी है जब हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर पाएँ। अगर हम एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं तो डिवैल्यूएशन का जो एडवांटेज है और जिस पर्पस से ये किया जाता है वो पर्पस फुलफिल नहीं होगा, ये जान लीजिए। पॉइंट बोलो भाई। ठीक है, तो अब कोई कहे कि डिवैल्यूएशन अच्छा है कि बुरा है, तो इसका आंसर क्या होगा? ये अच्छा या बुरा है ये इस बात पर डिपेंड करता है कि कि कंट्री का एक्सपोर्ट का नेचर क्या है। अगर वो एक्सपोर्ट कर पाती है तो एक्सपोर्ट कर पाते, एक्सपोर्ट बढ़ता है, तो डीवैल्यूएशन क्या है? डीवैल्यूएशन इज गुड। ये क्या है? Is good. ठीक है, समझ में बात? अगर नहीं तो वो बैड, इसका ध्यान रखेंगे आप। ठीक है, तो डिवैल्यूएशन आप समझे, तो जो काम डिवैल्यूएशन में होता है उसका ठीक उल्टा डीवैल्यूएशन। ठीक है, उसमें हमारे रुपए की वैल्यू क्या होती है? घटती है। तो रीवैल्यूएशन, रीवैल्यूएशन में क्या होगी? रुपए की वैल्यू बढ़ेगी। देख लो, समझो ये बात?
बोलो भाई, समझ में आ रहा है? हाँ, तो हम इसको अगर लिखना हो तो क्या लिखेंगे ऑफिशियल लैंग्वेज में? In a fixed exchange rate. आप लोग लिखेंगे जितना तभी फायदा है, आपको आता है तभी लिखो बेटा, मैं बार बार बोल रहा हूँ, कमी यही हो रही है। In a fixed exchange rate system, fixed exchange rate system, मैं आपको बस मोटिवेट करने के लिए लिख रहा हूँ, कोई जरूरत नहीं है मुझे। When the government decreases, decreases the exchange, exchange rate, ठीक है। अब एक्सचेंज रेट डिक्रीज करने से क्या होगा, क्या होगा कि डोमेस्टिक करेंसी की वैल्यू बढ़ जाएगी, ठीक है। इसको ब्रैकेट में लिख दो, increases the value of domestic currency, DC लिख दिया, डोमेस्टिक करेंसी, ठीक है। इसको हम रिवैल्यूएशन का नाम देते हैं, ठीक है। तो रिवैल्यूएशन में क्या होगा कि हम एक्सचेंज रेट को डाउन करते हैं। देखो जहाँ पर हम डाउन कर रहे हैं ना, डिक्रीज ऑफ एक्सचेंज रेट कहते हैं ना, यहाँ पर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। अब ये असर्शन और रीजनिंग में क्वेश्चन आएगा, decreasing the exchange rate it means making domestic currency costlier in terms of a foreign currency. तो बच्चे अब कंफ्यूजन हो गया शुरू। इसकी सुविधा के लिए हम क्या बोलते हैं कि बच्चों को डायग्राम से पढ़ना चाहिए। देख लो, मैं आपकी प्रैक्टिस करा रहा हूँ, याद करा रहा हूँ आपको। ये डिमांड ऑफ डॉलर है, डी लिख देता हूँ, कंफ्यूजन नहीं होगा। ये सप्लाई ऑफ डॉलर है। डॉलर यहाँ पर जहाँ भरत मिलाप होता है वहाँ पर एक्सचेंज रेट का डिटर्मिनेशन होता है। यहाँ पर क्या है, एक्सचेंज रेट को बढ़ाया गया। जब एक्सचेंज रेट को, एक्सचेंज रेट ई आर लिख दिया मैंने, इसको बढ़ाया गया तो इसका परिणाम क्या होगा, डोमेस्टिक करेंसी चीपर हो जाएगी। इसका परिणाम क्या हुआ, domestic currency, domestic currency C cheaper हो जाएगी। देखो ऐसे करके बना लो, एक ऐसे बना लीजिए, बहुत ही अच्छा है ये। हाँ, एक्सचेंज रेट जब बढ़ेगा तो डोमेस्टिक करेंसी की वैल्यू घटेगी, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, अब इसको समझने के लिए और भी कर लो कि वन डॉलर सेवेंटी से वन डॉलर, डॉलर सेवेंटी, यहाँ डॉलर एट्टी, डॉलर एट्टी, एटी पॉइंट, फिर यहाँ पर सिक्सटी, Dollar sixty. <clears throat> Are point? मेरी बात समझ रहे हो? हेलो? हेलो? हाँ तो अब देखो, ये ज़रूर मार्क कर लेना और दिमाग में न्यूमेरिकल्स ये डायग्राम और numerical value one dollar is equal to seventy से वन डॉलर इक्वल सेवेंटी से क्या हो गया? One dollar is equal to eighty हो गया। तो क्या हुआ? हम अब पहले सत्तर रुपये देते थे, अब हम अस्सी रुपये दे रहे हैं तो डोमेस्टिक करेंसी की वैल्यू डाउन हो गई। करेंसी की, देखो सत्तर से अस्सी देखने में लगता है ना कि बढ़ रहा है, लेकिन वैल्यू तो घट रही है ना, क्योंकि हमको पहले सत्तर रुपये इंडियन को देना पड़ता था तो एक डॉलर मिल जाता था, अब ज़्यादा देना पड़ रहा है, ज़्यादा देना पड़ रहा है मतलब हमारी करेंसी की वैल्यू घट गई। Are getting point? तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। समझ में आ रही मेरी बात? तो इसको पहली बात ये डायग्राम आप जो मैंने बनाया, इसको दिमाग बैठा लिए कि एक्सचेंज रेट जब बढ़ेगा तो डोमेस्टिक करेंसी की वैल्यू घटेगी। उसको समझाने के लिए मैंने एक न्यूमेरिकल एग्जांपल भी ले लिया। याद होगा बेटा? बोलो, डायग्राम बना लो, लिख लो, प्रत्येक इसी का बेटा जितने भी हैं लोग हैं, बेटे बेटी, सब लोग लिख लीजिए, ठीक है? दूसरा कि अगर मान लो कि हम इसको रब कर दें, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और लिख लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने से कोई फ़ायदा नहीं, लिखना फ़ायदेमंद होगा हमेशा, लिखना हमेशा फ़ायदेमंद होगा। दूसरा हम कलर चेंज कर दे रहे हैं ताकि कंफ्यूजन नहीं हो, ठीक है? वह अब देखो one dollar is equal to seventy था पहले, अब one dollar is equal to sixty हो गया, ठीक है? वन डॉलर is equal to क्या हो गया? सिक्सटी हो गया। तो one dollar is equal to sixty हो गया, पहले सेवेंटी था। अब हम इसको यहाँ पर रब करेंगे क्योंकि हम डायग्राम बार बार नहीं बनाएँगे। तो वन डॉलर is equal to पहले सेवेंटी था, अब यहाँ देखो मैंने सिक्सटी कर दिया, ठीक है? यहाँ पर हमने क्या किया, और इसको भी हमको बदलना पड़ेगा, ये मैं बदल रहा हूँ, इसको मैं बदल रहा हूँ, ठीक है? सब एरो मार्क में बदल रहा हूँ, ठीक है? तो वन डॉलर सेवेंटी था, अब वही वन डॉलर इक्वल टू क्या हो गया? सिक्सटी हो गया। क्या हो गया? सिक्सटी हो गया। Now one dollar equal to sixty. आप देख लो, पहले आप सत्तर रुपए देते थे, अब मात्र साठ रुपए दे रहे हो। क्या कर रहे हो? मात्र साठ रुपए दे रहे हो। तो अब इसमें क्या हुआ? Decrease in the exchange rate, one dollar seventy से सिक्सटी हुआ तो डिक्रीज इन एक्सचेंज रेट हुआ ना बेटा। आशुतोष, हर्षा, प्रतेश, इशिका बेटा, रिया, जो भी है क्लास में, तो one dollar equal to seventy से वन डॉलर सिक्सटी हुआ, तो ये एक्सचेंज रेट में डाउनफॉल है, decrease in the exchange rate. लेकिन डोमेस्टिक करेंसी क्या हो, कॉस्टलियर हो गई। एक अमेरिकन एक अमेरिकन के लिए अब पहले सत्तर रुपया मिल जाता था एक डॉलर में, अब साठ रुपया ही मिल रहा है तो उसको रुपया लेना कॉस्टली हो जाएगा, क्योंकि उसको ज़्यादा डॉलर खर्च करना पड़ेगा। तो क्या होगा? तो एक्सचेंज रेट डाउन हो रहा है, ठीक है? ठीक है? तो डोमेस्टिक करेंसी की वैल्यू क्या हो रही है? बढ़ रही है, क्योंकि पहले सत्तर रुपए देते थे, अब साठ रुपए दे रहे हैं, मतलब हमारा रुपया मजबूत हो रहा है। समझ में आई बात? बोलो भाई, बोलिए, बोलो। हेलो, आशुतोष, हर्षा, बोलो भाई। अब मेरी दूसरी क्लास भी है बेटा, ओके? तो ये हमारा एक क्वेश्चन हम कर पाए, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से कर पाए। मेरी दूसरी क्लास है तो मुझे दूसरी क्लास भी ज्वाइन करना होगा। आप उस क्लास में ज्वाइन कर सकते हैं। पहले मैं उनको जल्दी से लिंक भेज दूँ, लेट हो रहा है।